आपके अपने स्क्राटर नर्सिंग की सौनर प्रेटफॉर्म पर आप सभी को नमश्कार आप सभी को गुड़ मॉर्निंग आज की इस क्लास में हम कुछ इंबॉर्डंट इमीजिस के बारे में बात करेंगे जो कि इम्स इलिक एकॉर्डिंग, जो इम्स के अंदर, एक्जाम के अंदर, नौ्टिट के अंदर जो पूशी जाती है या अदर हम कॉमपेटिशन एक्जाम की बात करें तो बहुत सारी इमीजिस के regarding कुछन्स आने लगते हैं आजकल तो उन सभी के बारे में बात करेंगे जो कि अक्सर exams के अंदर आती है और आने की possibility होती है आने की संभावनाई होती है तो आपको बने रहना है इस class के अंदर आराम से बैठना है रिलेक्स होगे बैठना है किसी भी image का अगर आती है तो आपकर question आते है आता है तो प्लीज उसका answer करना है नहीं आता है तो उसको लिखना है screenshot लेना है ताकि आप उन चीजों को revise जल्दी से जल्दी कर सको अगर आपके screenshot नहीं ले सकते हो तो प्लीज इस वीडियो को save कर लेंगे ताकि आपके लिए जो आने वाले exams के अंदर ये helpful हो जाए आगे बासाज में चलिए class को शुरुआत करने से पहले मैं आपको कुछ motivational thought के बारे में बताते हैं कि मंजिल उनी को मिलती है जो रास्तों की कटनाईयों की परवा किये बिना आगे बढ़ जाते है प्यारे बच्चों इसका मतलब क्या है कि सिर्फ आपके मंजिल को पाने के लिए रास्ते में जितनी भी कटनाईया आती है उनकी आपको परवा नहीं करनी है आपको नींद आ रही है आपको पढ़ना है आपको भूक लग रही है तो आपको पढ़ना है बहुत सारी चीज़े हमारे साथ होती है हंवारे जीवन के अंदर लेकिन वह भी वह जीवन का पार्ट है वह भी एग specific हैए लेकिन आपको एपने गोल से अपने focus से नहीं हटना है आगे बाज सारी चीजें कोई किस सी ब्यस्त है तो कोंई किस चीज पहुत बढ़िया है इस image को आप देखेंगे इस image का क्या answer होने वाला है देखो सबसे पहला बताया गया है आर्ट्री फोर्सक्स होती है, आर्ट्री फोर्सक्स स्टेट होती है, कब्ड होती है, टाल किलिप होती है या फिर निडिल होल्डर होता है इस image को ध्यान से देखना है, इस image के अंदर क्या बताया गया है कि इस image के अंदर आपको ये hook जैसा बताया गया है कि यहाँ पे sir hook होते हैं दो, यहाँ पे दो hook हैं और कैसा बताया गया है कि इसा दो hook हैं और यहाँ से यह खुला पड़ा है, यह हमारा handles होते हैं कि sir ऐसी दो hook वाली कौन सी चीज होती है, क्या इसको artery forceps बोल देंगे, या फिर इसको हम क्या बोलेंगे, towel clip बोलेंगे, या फिर इसको needle holder बोलेंगे, चलती बताएंगे फटा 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 आंसर से, देखो needle holder आप सभी ने देखा होगा, अगर किसी ने practical basis में या फिर किसी ने आपने hospital duties के अंदर आपने work किया है, hospital के अंदर work किया है, तो आप सभी को इसके बारे में पता होगा, अगर आपको नहीं आता तो इसको बोलते है, towel clip, towel clip का use कहा होता है, मेरे प्यारे बच्चों, बताएंगे फटा बट से, towel clip एक simple सी चीज होती है, simple in the sense मैं आपको बताता ह towel clip, जैसे ही इसको open करते हैं, इसके अंदर जो hook होते हैं, वो खुल जाते हैं, और जैसे ही आप इसको close करते हो, hook भी बंद हो जाते हैं, तो किसी भी चीज को graft करने के लिए, यूज किया था, towel clip, जैसे suppose that किसी का lapro tummy करना है, किसी का pate में चीरा लगाना है, lapro tummy करना है, तो cut कट शीत जो होती है चारो तरफ मिचादेते हैं चिर बिलकोल करते है तो आपको पूछना है कि किसके लिंग करते हैं कि सर इसको Tite Purpose थी यूज़ करते हैं या फिर grasp purpose थी यूज़ करते हैं क्या मेरी बास सजबी में आ गई आप सभी को तो इस तभी भी आपके सामने saamने 이 image आती है तो आपको बताना है कि सर ये क्या है कि सर ये हमारी होता है क्या होता है मेरे प्यारे बच्चों कि सर HME filter होता है अब HME filter का मतलब क्या होता है HME filter की full form क्या होती है फटाबट से बताएंगे मुझे फटाबट से आंसर करेंगे कि सर HME filter होता है उसका क्या मतलब है कहा यूज होता है और इसका क्या नाम होता है बताएंगे पड़ापट से HME देखो HME का मतलब होता है Heat and Moisture Exchanger क्या होता है Heat and Moisture Exchanger Heat and Moist को क्या करता है Exchanger का काम करता है Exchange करने का काम करता है इसका यूज होता है Ventilator के लिए Ventilator पे जब patients होते है Ventilator circuit से एक part connect कियाता है और हमारे catheter mount से connect कियाता है मैं आपको बताता हूँ कि suppose that ये हमारे 80 tube है पेशेंट की ठीक है यहाँ पे हमने connect किया है हमारा catheter mount connect कर दिया है यहाँ पे हम क्या करते है इस HME filter का use करते है मेरे प्यारे बच्चो और इस HME filter का use कैसे करते है क्यों करते हैं इस hME filter का use क्योंकि किसी भी particles को किसी भी foreign body को किसी भी particles को अंदर जाने से airway के अंदर जाने से क्या करती है airway के अंदर जाने से क्या करती है उसको prevent करने का काम करती है करती है नहीं करती है किसर बिल्कुल करती है इसको prevent करने के काम कौन करती है इसके अंदर filter लगा होता है हमी filter का नाम जैसा नाम है उसका यह वैसा ही काम है कि सर इसके अंदर क्या लगाता है एक filter लगा होता है यह आने वाली ventilator से air को humidify करता है, heat करता है जैसा आपको environment चीए जैसे आपके lungs को environment चीए वैसा आपको यह environment बना के देता है अगे बासन में जैसा आप nose से सांस लेते हो normal सांस लेते हो वैसे आपको lungs की आदत है कि ऐसी ही सांस मुझे आएगी और ऐसी ही सांस कौन देता है यह हमारा हमी filter देता है क्या मेरी बासन में आगई बहुत बढ़िया इसका मतलब क्या है इसका मतलब आप सभी को बता होगा इसको बोलते है वेन सर्केट इसको बोलते है मेरे प्यारे बच्चों इसको बोलते है वेन सर्केट अब वेन सर्केट मैंने आपको कल की किलास में इसके बारे में बताया था कि सर वेन सर्केट जो होता है मैंने आपको बताया था पोर्ट होता है यह oxygen को क्या करते है पुष करने का काम करते है इसके अंदर oxygen बढ़ती है फिर हम पुष करते है फिर oxygen बढ़ती है फिर पूश करते हैं फिर पूश करते हैं गर आपका पीशंट जो है अंदर उसको Подschaft करना है तो आप्वेंस क्या करते हो आगे बास में वेंस क्या करता है कि सर 100% saturation को maintain करने का काम करता है क्या करता है प्यारे बुचों कि सर 100% saturation का काम करता है और जब भी आपका ventilator off हो गया है दूसरी condition को भी मैं बात करूँ suppose that आप इस यू के अंदर काम कर रहे हो आपका patient जो है आपके patient का ventilator जो है वो off हो गया है किसी भी कारण बस किसी भी technology के कारण किसी भी light के कारण कि light चली गए आपके ICU की वैसे नहीं होता है लेकिन अगर हो जाता है तो आपको क्या करना है patient को तुरंत के तुरंत veins पे लेना है और veins पे क्या करना है आपको oxygen उसको देनी है जिससे उसका जो 100% FIO2 का जो level है SPO2 का level है वो maintain रहे ताकि उसको किसी भी प्रकार की complexion नहीं देखनी पड़े आगई मेरी बास सब्समें मेरे प्यारे बच्चों क्योंकि जब oxygen नहीं होगा body के अंदर तो क्या नहीं होगी कि सर्फ blood हमारे tissues को demand नहीं होगी जब demand नहीं होगी तो क्या करेगा हमारा हमारा जो heart है वो pump करेगा ज़दा ज़दा तो टेकी काड़ी आपको देखने को मिल सकता है इसलिए क्या करना है इसलिए क्या करना है कि पहले हमें उस patient को वेंस पे लेना है ताकि हम उसकी जान को बचा सके क्या मेरी बासन में आ गई बहुत बढ़िया इस question का answer देंगे फटापट से ये क्या चीज है इसके अंदर आपको देखने को मिल रहा है ये ऐसा pack system होता है पुरा pack होता है इसको ऐसे गुमाया जाता है आगे वाले इससे को तोड़ जाता है तोड़ जाता है इससे एक निडल निकलती है इससे क्या निकलती है मेरे प्यारे बच्चों एक निडल निकलती है ये वाली निडल ने होती है इस निडल का क्या यूज होता है इसको बोलते है लेंसेट इसको बोलते हैं लेंसेट अब लेंसेट का काम क्या होता है लेंसेट का कहां यूज होता है किसे लेंसेट का यूज होता है जब भी हम ब्लेड शुगर करते हैं पेशेंट की जब भी हम ब्लेड शुगर करते हैं तो हम टिप पे क्या करते हैं हमारे इसको क्या करते हैं, पिंच कर देते हैं, ऐसे इसको पिंच करने का काम करते हैं, उसको क्या करते हैं, लेंसेट कहते हैं, यहां जैसे इसको पिंच करोगे, वहां से ब्लेड की ड्रॉप देखने को मिलेगी, और आप वैसे ही क्या कर लोगे, उसका ब्लेड शुगर कर लोगे, करोगे या नहीं करोगे कि सर बिल्कुल करे लेंगे इसको बोलते हैं लेंसेट और इसको फेकने का तरीका होता है इसका BMW जो मैनेजमेंट होता है वो कहा होता है कि सर इसके अंदर निडिल लगी हुई है इसके अंदर एक निडिल लगी हुई है निडिल को हम कहां फेकते हैं क वाइट ट्रांस्परेंट वाउक्स की अंदर फैका जाता है एक वाइट इसको डिसकार्ड करने का काम करते है क्या मेरी बात आप तक पहुंझ गई है समझ में आगया है चलें अगले Quesion की तरफ चलें प्यारे बुच्न चलिए चलिए इसके बारे में देखते यह क्या चीज है प्यारी बच्चों आपको देख रहा है आपको बहुत अच्छे तरीक इस देख रहा है एक मोनिटर आपको देखने को मिलता है इसके अंदर यह ऑक्सिजन पाइप जा रहे हैं यह क्या कर रहे हैं इसको कहते हैं बच्चों इसको सभी को पता होगा इसको कहत कहते हैं वेंटी लेटर इसको क्या कहते हैं कि सर इसको कहते हैं वेंटी लेटर अगर आप से कोई कुश्चन करता है कि सर वेंटी लेटर की इमेज कैसी होती है तो आपके सामने हैं इसको क्या कहते हैं वेंटी लेटर कहते हैं क्या मेरी बासन में आगी मैंने आपको बताया जब भी patient कुछ से सांस नहीं लेता है तो उसको ventilator पर लेना होता है लेना होता है नहीं होता इसके अंदर mode होते है bcv mode होता है volume control mode pcb mode होता है nib mode होता है बहुत सारे modes होते है जिसी patient को आप रखना है डॉक्टर जो आपको देता है नोटिफिक्शन्स उसको आपको क्या करना है फुल्फिल करना है ये पताएंगे ये क्या चीज है फटापट से इसका आंसर करेंगे ये क्या चीज है वह या इसके अंदर आपको देखने को मिल रहा है अगर ये आपको पता है इन दोनों चीजों के बारे में आपको पता है तो आप इसका अंसर कर दोगे इसको बोलते है defibrillator इसको बोलते है मेरे प्यारे बच्चों इसको बोलते है defibrillator जब भी आपका patient crash होता है जब भी आपका patient क्या होता है crash होता है है क्या करते हैं CPR के बाद हम शौक देते हैं पेशेंट को इलेक्ट्रिक शौक देते हैं इससे द्यानखना डी फैब का मतलब है इलेक्ट्रिक शौक ठीक है जब भी हम शौक देते हैं पेशेंट को तो क्या करते हैं उसके बाद हम CPR देते हैं तो शौक करने से उसकी जो electrical conductivity होती है वो बापस आ सकती है defab इसको कहते है defibrillator से कहते है अगी बास तर्मे ये क्या है इस image का नाम बताएंगे फटाबट से क्या होने वाली है image इस image क्या होने वाली है मेरे प्यारे मच्चो बताएंगे फटाबट से कि आपको मैंने आपको अभी अभी बताया था ये क्या होती है कि सर ये तो होते हैं लैंसेट और ये क्या होती है हमारी कि गुलकोज स्ट्रिप्स होती है ये क्या होती है गुलकोज स्ट्रिप्स होती है ये हमारा गुलको मीटर होता है सर ये मशीन होती है मशीन के आगे strip लागे जाती है और strip में अंदर आपको ये नीला-neela देखने को मिल रहा हरा देखने को मिलता है इसके अंदर blood की drop आती है और drop आने के बाद ये result करता है उसको बोलते है glutometer और ये क्या होता है हमारा ये हमारा होता है यह पेन टाइप में होता है, पेन गुलको मीटर होता है, यह कैसा होता है, इंसुलिन पेन इसको हम बोल सकते हैं, क्या बोलते हैं, इसको किसर इंसुलिन पेन होता है, किसर इंसुलिन इसको पेन बोला जाता है, और डब्या जो होती है, यह गुलको स्ट्रिप इसके अंदर र अब देखो यूरो मीटर क्यों बोला इसको क्योंकि इसके अंदर क्या है कि सर एक मीटर लगा होता है कि सर इसके अंदर एक मीटर लगा होता है जिसकी अंदर यूरिन आता है और यूरिन को हम पल्ट के क्या कर देते हैं बैक के अंदर खाली कर देते हैं उसको कहते हैं यूरो यूज में लेते हैं क्या मेरी बात आपको समझ में आ गई मेरे प्यारे बच्चों यहां तक की बात आपको समझ में आई या नहीं आई यहां तक की कहानी में किसी को डाउट है चलिए अगले कुश्चिंग की तरफ चलते हैं यह क्या है यह क्या है और यह क्या है दोनों क्या आंसर होने वाला है बताएंगे जल्दी से देखो आपने देखा होगा कि आप इसको बता रहे हो DBT Pump इसको ये तो होता है DBT Pump Deep Vane Thrombosis Deep Vane Thrombosis हमारी पैर के अंदर हमारी लेक्स के अंदर Deep Vane स्पाई जाती है और Deep Vane के अंदर Thrombosis होने के बहुत ज़्यदा चांसिस होते हैं जो हमारे Post Operative Patients होते हैं Quadriplegic Patients होते हैं उनके अंदर Deep Vane Thrombosis Patient होने के चांसिस ज़्यदा होते हैं इसलिए वहाँ पे क्या लगाया जाता है Deep Vane DVT Pump लगाया जाता है जो क्या करता है वो Continuously Plass करने का काम करता है एक Short Time Up Period के लिए क्या करता है इस कफ इसको बोलते हैं DVT Cuff अगर आप से Separate Question पुछा जाता है तो इस प्रकार का DVT Cuff होता है किसी भी Color Coding के अंदर हो सकता है आपको गवराना नहीं है यहाँ पे Red Color देखने को मिलता है आप शायद Blue देखने को मिल जाए White देखने को मिल जाए Green देखने को मिल जाए तो आपको गवराना नहीं है पैर के अंदर कोई कफ बंदा हुआ है तो इसको बोलते है DVT Cuff अगर बासस में और कोई Machine लगी हुई है तो इसको बोलते है DVT Pump यह क्या है बाईया बताएंगे फटापट से यह क्या प्रोसीजर कर रही है यह जो female है यह जो nurse है यह technician जो हैं यह क्या काम कर रहे है यह किस काम को अंजाम दे रहे हैं फटापट से answer करेंगे यह किस काम को अंजाम दे रहे हैं यह क्या कर रहे हैं यहां पर leads लगाई हुई है green green color की six leads लगी हुई है तो इसको बोलते हैं यह क्या कर रही है ECG कर रही है patient की six lead ECG भी इसको बोलते है इसको six lead ECG बोलते है यहां पर भी आपको देखने को मिलता है इस condition को बोलते हैं मेरे प्यारे बच्चों six lead ECG क्योंकि six leads egasleaps सोती है और चार कैसी हो होती है लिंफ सोती है आगी होती है और इएसीजी की ऊपर हम लेक्चर लेंगे आपको डीकेश होती है यह क्या है आपने इसके बारे में जनरली देखा होगा कि ये क्या चीज है ये क्या चीज है बच्चो इसके अंदर क्या चीज होती है कि सर इसके अंदर नेवुलाइशन मास्क लगा हुआ है पेशेंट को नेवुलाइश करने के लिए तो इसको बोलते हैं नेवुलाइशर कि जब भी patient suggest करता है कि आपको nevulation की जड़त है, तो आप क्या करते हो, इसका use करते हो, और इसके अंदर ये port लगा होता है, और इसके अंदर ये button होता है, on-off का, और इसको connect करते हैं, electricity से connect करते हैं, plug लगाते हैं, plug होता है, इसके अंदर plug लगाते हैं, और इसको use करते हैं, कै अब आपके सामने एक important image है, इसके बारे में मुझे आप बताएंगे, ये बहुत ज़्यादा important होती है, काफी वार exam के अंदर पूछी गई है, ये image आप सभी को पता होगी, लेकिन इसके अंदर जो खास बात पूछी जाती है, उसके बारे मैं आपको बताना चाता हूँ, इसको बोलते हैं cardiac monitor, cardiac monitor के अंदर आपको जात समझ में cardiac monitor है, लेकिन जो सबसे उपर चीज होती है, ये होती है heart rate, उसके नीचे जो होता है 98 जो आपको देखने को मिलता है, वो होता है spo2, और ये जो होती है, वो होती है respiration rate, और नीचे आपका BP होता है, ये होता है cardiac monitor का setup, अगे बसन में, अब यहाँ पे एक mark करेगा, आपको यहाँ पे, आपको ऐसे mark करके पूछेगा कि ये क्या चीज है, आपको गोला कर देगा question के अंदर, आपको बताना है, कि sir ये क्या चीज है, तो उपर ही उपर जो होता है cardiac monitor में, वो क्या होता है, मेरे प्यारे बच्चों, कि sir heart rate होती है, patient की pulse rate होती है, आगे बात समझ में, और आपसे question करता है, कि sir ये क्या है, कि sir आपको बताना है, कि sir SPO2 होता है, ये हमारा 20 respiration होता है, आपको एक थोड़ा थोड़ा सा idea भी लगाना है, अगर आपसे नहीं आता है, थोड़ा थोड़ा idea लगाना है, आपको नॉर्मल डेंस के according, ये क्या होता है, मेरे प्यारे बच्चों, ये BP होता है, और ये कितना है, BP जो है, वो कितना, मीन कितना है, तो आपको बताना है, कि sir 90 है, मीन कितना है, कि sir 90 है, आगे बात समझ में, तो इन चीजों के बारे में आपको गभराना नहीं है, यहां से questions बहुत सारे बनते हैं, questions कैसे कैसे बनते हैं मैंने आपको बता दिये हैं आगे बास में अब इसके बारे में बताएंगे ये क्या चीज है आप सभी को पता है इसके बारे में ये नहीं पता तो मैं आपको बताता हूँ इसको बोलते हैं नेजो गेस्टिक ट्यूब इसको बोलते हैं सर नेजो गेस्टिक ट् सेंटीमीटर की होती है और इंसर्टिंग जो लेंट होती है इसको को कंफूरमेशन करते हैं। मैं आपको बताता हूं किये आपको रेडियो ऑपना होती है इसके अंदर एक रेडियो उपेक लाइन होती है जो आपको ग्रीन कलर की देखने को मिल रही है कि आपको ग्रीन कलर की लाइन देखने को मिल रही है पूरी नली पे ये रेडियो उपेक लाइन है मेरे प्यारे बच्चों इसको बोलते है रेडियो उपेक लाइन जैसे ही रेडियो उपेक लाइन जैसे ह नीले गलर की लाइन होती है, गॉस्पीस का पैकेट आपने देखा होगा, उसके अंदर नीले गलर की लाइन होती है, उसको बोलते है, रेडियो ओपेक लाइन, वहाँ भी X-ray के अंदर उसको विजी वली क्या कर सकते है, एजी ली विजी वल कर सकते है, या X-ray के अंदर वो क्या हो जाती है ट्रैप हो जाती है आगे बास में सिंपल सी कहानी है इसके बारे में अगर मैं आपसे बात करूं तो यह टूबिंग होती है यहां पर हमारा क्या होता है यह कनेक्टर होता है और यह यहां पर पोर्स पाए जाते हैं यह वाला टिप जो होती है यह बादने जो तो यह तो आपको मोर डीटेल के अंदर चाहिए तो आपको कहा जाना पड़ेगा मेरी लेक्टर के अंदर जाना पड़ेगा जिससे आप क्या कर सकते हो easily देख सकते हो समझ सकते हो अब मुझे बताएंगे इसके बारे में ये क्या चीज है बैया तो इसको सिंपल सी नाम बोलते हैं इसको बोलते हैं फालीज कैथेटर इसको बोलते हैं फालीज कैथेटर यहाँ पे दो पोर्ट होते हैं यहां पे दो port होते हैं, एक जो वोला port होता है, यह वाला जो port होता है, वो urine के लिए होता है, और यह जो आपको red color का देखने को मिलता है, यह जो आपको white color का देखने को मिल रहा है, यह port होता है हमारा valune port, इसके अंदर हम क्या करते हैं, इसके अंदर हम 10 ml क्या करते हैं, saline डा के इस गुबारे को फुलाने का काम करते हैं ये होता है main value इसका काम क्या होता है to fix the fallis catheter इसको fix करने का काम करती है fallis को fix करने का काम कौन करता है हमारा main value करता है करता है नहीं करता है मेरे प्यारे बच्चों की सर बिलकुल कर देता है आपने देखा होगा आगे बासे में male and female दोनों के लिए यूज़ होता है इस topic की इस class की हमारी last image क्या कहती है देखेंगे ये क्या है बच्चों ये क्या है ये हमारी है ICD bottle क्या है आपने मैंने आपको कल बताया था chest tube के बारे में ये होती है ICD bottle ICD bottle का मतलब क्या है इसको हम use करते है किसी भी patient के अंदर मैंने आपको बताया था मैंने अगर आपने मेरी chest tube के अंदर class नहीं ली है या फिर हम कह सकते हैं ICD के उपर नहीं ली है तो आपको please go and watch बहुत ज़्यादा important है ICD का मतलब होता है intercostal drainage intercostal drainage का मतलब क्या है intercostal drainage का मतलब क्या है कि intercostal, costal space के अंदर जाके वहाँ से drain निकालने का काम करती है कौन? ICD bottle आगे बसस में symbol सी कहानी है आपको समझना है इसके बारे में क्योंकि यहाँ पे एक initial marking होती है मैं आपको बताता हूँ, यह आपको देखने में मिल रहा होगा कि इसके अंदर water भरा जाता है यह आपको देखने को मिलता होगा, यहाँ पे एक level होता है, initial level होता है यहाँ पे लिखा हुआ होता है, यहाँ तक हम पानी बढ़ते हैं इसके अंदर यहां तो कि हम एनस नर्म डिश्टिल वाटर बहा जाता है और जब भी इसके नंडे डिश्टिल वाटर बहा जाता है वो क्यों बढ़ते हैं क्यूंकि वृवल्स को देखा जाता है ए가요 आगर आ रही है या फिर हम कह सकते हैं कि इसको बहार कि जो air है वो प्रिवेस ना करे आगे बासन में क्या मेरी बासन में आ गई है बहुत बढ़िया थैंकि यू सो मज़ फूर बिंग देयर आज़ी क्लास में सिर्फ इतना ही पढ़ेंगे और आपको अगर क्लास पसंद आई हो important image आपको लगी हो तो प्लीज को शेर करेंगे अपने दोस्तों के शाथ ताकि उनको भी इस क्लास का benefit मिल सके और हमें भी हमें भी क्या मिल सके हमें भी motivation मिल सके ताकि हम आपके लिए अच्छे से अच्छा content ले के आए हमेशा ताकि सोमच बढ़ते रहें इसी प्रकार बढ़ते रहें